नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है SHRADDHA ASTRO-JYOTISH में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं मीन लगन की kundli में यदि केतु षष्ठम भाव में बैठे हैं तो क्या फल है। हम ये भी कह सकते हैं मीन लगन की kundli में सिंह राशि का केतु किस प्रकार का फल देता है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। लग्न से गिनेंगे एंटी क्लॉकवाइज तो ये आएगा छठा भाव, षष्ठम भाव। छठा भाव बात करता है हमारे जीवन में शत्रुओं की, रोगों की और कंपटीशन में जीत की, कंपटीशन में हार की। अभी यहाँ पांच नंबर हैं, साथ में केतु बैठे हुए हैं। केतु अकेले बैठे इस राशि को भरपूर सपोर्ट देना चाहते हैं। कभी भी केतु आपको सिंह राशि में नजर आते हैं अकेले, निश्चित रूप से उसके इंस्टेंटेनियस इफेक्ट को बढ़ाएंगे ही बढ़ाएंगे, चाहे सूर्य कैसा ही हो। अगर सूर्य भी बली हो फिर तो कहना ही क्या, यानी त्वरित प्रभाव भी अच्छा और उसका रिजल्ट भी अच्छा। यानी भाव और भावेश दोनों को देखते हैं, हालांकि कारकत्व को भी देखते हैं, लेकिन मुख्यतः हम सबसे पहले भाव, फिर भावेश, अंत में हम देखते हैं कारकत्व को। अब हमने भाव को देखा तो भाव में सिंह राशि का केतु है जो इस राशि के लिए सपोर्टिव माना जाता है। तो व्यक्ति अपने जो भी इसके शत्रु पक्ष को लेकर चाहे ज्यादा बॉदर ना करे, लेकिन ईश्वर का या भाग्य का या प्रारब्ध का भरपूर साथ मिलेगा उसको। हम ये देखते हैं यार ये व्यक्ति कैसे कार्य को फिनिशिंग टच तक लेकर आ जाता है। और सूर्य अगर बली हो तो फिनिशिंग टच तक लेकर आता नहीं है, वो उसको फिनिश करवा के ही दम लेता है, उसको कार्य को कंप्लीट करता है। तीसरे कार्य से देखा जाता है हमारे कार्य का शुरुआत। कई लोग शुरुआत बहुत अच्छी करते हैं, खत्म नहीं करते हैं। कई लोग शुरुआत धीमी करते हैं लेकिन कार्य को समय पर पूरा करते हैं। तो किसी किसी kundli में आपने देखा हो तीसरा भाव कमजोर है, लेकिन छठा भाव क्या कमाल का है। सर्वष्टक वर्ग में भी उसको तीस से नंबर ज्यादा मिल रहे हैं। तो फिर ऐसे व्यक्ति से टकराना बहुत बड़ी मूर्खता है, क्योंकि छठे भाव से हम शत्रु पक्ष को भी जानते हैं। व्यक्ति बिना ज्यादा एफर्ट्स के ही शत्रुओं पर विजय पा लेता है। इंस्टेंटेनियस इफेक्ट तो अच्छा हो ही रहा है। सूर्य भी कहीं अगर उच्च का होकर द्वितीय भाव में बैठ जाए तो फिर व्यक्ति अपने कुटुंबियों की मदद से, अपने नात रिश्तेदारों की मदद से, अपने परिवार वालों की मदद से जीत हासिल करता है। किसी भी कानूनी कोर्ट केस में उसका परिवार वाला उसका साथ कभी नहीं छोड़ता है। क्लियर हो गया। और हमेशा लोन ले, बैंकिंग चीजें, सारी चीजों से उसको फायदा होगा, डिपॉजिट से मिलेंगे उसको। क्लियर हो गया। और रही सही कसर, केतु यहां पर भाव को बली कर रहे हैं, यानी भावेश तो बली हो ही गया, केतु ने भाव को भी बली कर दिया। इसमें यह भी कह सकते हैं आपका किडनी डायलिसिस वाला हिस्सा भी निर्दोष दिखाई देता है। अब मान लीजिए कहता जी वैसे देखा जाए कि सर इसमें कोई बड़ी तकलीफ जान नहीं पड़ती है, एकदम ओके रहता है, लेकिन कभी कभी दो महीने तीन महीने में ना उसको कभी पेट में दर्द, किडनी में समस्या, क्योंकि सूर्य कमजोर है, यानी इंस्टेंटेनियस इफेक्ट में केतु यहाँ अच्छे प्रभाव जमाए हुए हैं, लेकिन हम देखते हैं तीन महीने दो, यानी रिजल्ट जब कभी उसका आता है, किडनी की जांच करी पता लगा थोड़ा सा किडनी में प्रॉब्लम है, क्योंकि घर का मालिक कमजोर अवस्था में। तो याद है ना, भाव क्या कर सकता है, भावेश क्या कर सकता है। अगर हम एक त्वरित प्रथम दृष्टा माने तो भाव बहुत मायने रखता है, लॉन्ग टाइम प्रभाव रहता है भाव का। लेकिन जब कभी भी हमें रिजल्टेंट, कोई बच्चा साल भर पढ़ाई कर रहा है, बहुत अच्छे सेशनल टेस्ट में पास हो रहा है, क्योंकि भाव बली है। अब हमने देखा भावेश की स्थिति क्या है, भावेश बुरी तरह पिटा हुआ है, तो जब फाइनल एग्जामिनेशन हुआ तो बच्चा फेल हो गया। तो ये अंतर है भाव और भावेश में। लेकिन आप भूल रहे हैं कि हमें ज्यादा समय तक कौन साथ निभाता है, भाव साथ निभाता है। इसलिए खाली ये कह देना भी गलत होगा कि भाई हमें तो रिजल्ट से मतलब है, हमें रिजल्ट से भी मतलब है, हमें एट दैट इंस्टेंट उस समय पर क्या परिस्थिति है जिससे हम रूबरू हो रहे हैं, जिसके साथ हम बहुत लंबा समय बिता रहे हैं, वो भाव तय करता है। ठीक है, फिर हम उसमें कारकत्वों के बलों को भी जोड़ देते हैं तो कार्य और बढ़िया ढंग से, मान लीजिए जैसे सूर्य भी बली हो गया, केतु भी, shani भी बहुत अच्छे बली हैं, तो फिर ऐसे व्यक्तियों का ना तो बीमारी कुछ बिगाड़ सकती है, ना शत्रु कुछ बिगाड़ सकते हैं। ऐसे व्यक्तियों से टकराना अपने आप को ही खत्म करने जैसा होगा, बहुत अधिक बल बढ़ जाता है। छठा भाव मामा पक्ष को भी बताता है। माँ से गिनते हैं तिथि, तो माँ, माँ के भाई बहन यानी आपकी मौसी, आपके पिता का, आ, माने नॉट आपके पिता, आपके मौसी और आपके मामा पक्ष, जो भी मा, मामा मम्मी के पक्ष के हैं, उन सारे भाई बहनों का, माँ के भाई बहनों यानी आपके मामा और मौसी का आपको भरपूर फायदा मिलेगा। क्लियर हो गया? चाहे संवाद उनसे कम रहे, क्योंकि केतु थोड़ा सा कम्युनिकेशन से तो बचता ही है, बार बार बात नहीं करना चाहता है, लेकिन उनसे प्रभाव बहुत अच्छा, उनसे फायदा, जब कभी भी आप उनसे मिलते हैं पूरी गर्मजोशी से आपका स्वागत करते हैं। क्लियर हो गया? छठा भाव और क्या बताता है? छठा भाव कभी भी आपका छठे भाव का पॉजिटिव संबंध बन जाए अगर दशम भाव के साथ, जैसे मान लीजिए सूर्य इसका स्वामी मजबूत स्थिति में यहां बैठ जाता है, ये भी अग्नि तत्व राशि है, ये यहां बैठ जाता है, तो छठे भाव से हम अर्थ निकालते हैं कि कोई गवर्नमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपने क्लियर किया है और सूर्य क्योंकि अथॉरिटी दिलाता है, आपको सरकार के फायदे दिलाता है, दशम भाव में आके मजबूत अवस्था में बैठ गए, ये एक अच्छे पब्लिक सेक्टर, गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब ऑफरिंग की भी बात करता है, वो आप एक्सेप्ट करेंगे, एक अच्छे पद पर पदासीन होंगे आप।
ठीक है, तो प्रतियोगिताओं में जीत को देखा जाता है, या कोई स्पोर्ट्समैन स्पिरिट भी तीसरे और छठे भाव से देखी जाती है कि भाई वो किसी खेल को किस प्रकार से जीतेगा नहीं जीतेगा, छठे भाव की मजबूत स्थिति से देखा जाता है। यहां से गिनते हैं अभी केतु की दृष्टि, एक दो तीन चार पांच। केतु यहां मजबूत स्थिति में बैठकर दूसरी अग्नि तत्व राशि पर नजर बनाए हुए हैं। जैसे मान लीजिए सूर्य यहां बैठा होता, केतु की दृष्टि वहां पड़ रही है, तो ये इसको बली कर देता और बली। अभी भी केतु यहां इस बल को यहां लेकर जाने का कार्य कर रहा है। तो ये तो बात निश्चित है कि कहीं ना कहीं आपके कार्य क्षेत्र में, आपके कर्म क्षेत्र में छठे भाव का भरपूर साथ है। बैंक से लिए जाने वाले ऋण हैं उसका आपको बहुत फायदा मिलता है। आपको जो आपकी जीत है वो आपके स्टेटस में चार चांद लगा देती है। कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि व्यक्ति को इस कंडीशन में अपने ऑफिस से रिलेटेड इशू में कोई केस का सामना करना पड़ता है और वो उसके पक्ष में ही फैसला जाता है, जिससे उसको प्रमोशन मिलती है। भाई जैसे आपने देखा है कई दफ़ा गवर्नमेंट इश्यूज को लेकर हम कोर्ट केसेस, कोर्ट में चले जाते हैं, कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते हैं। तो ये हाउस ऐसी स्थिति में बना है तो ये शुरुआत से ही आप हावी रहे हैं गवर्नमेंट के ऊपर, और उसके बाद जब फैसला आता है तो भी आपको प्रमोशन ऑफर होती है। तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन यहाँ से दिखाई देता है। और दशम भाव कहीं ना कहीं घुटनों का भी होता है। बृहस्पति भी अगर बली हो तो घुटने भी निर्दोष होंगे, घुटनों में कोई समस्या नहीं होगी। लेकिन अगर घुटने दर्द करते हैं, गठिया और बाई की समस्या है, तो फिर आपको समझ लेना होगा कि कहीं ना कहीं दशम भाव का लॉर्ड बिगड़ा हुआ है, जिसने आपके टेंथ हाउस के ओवरऑल इंपैक्ट को कमजोर कर दिया है। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं पाँच छः सात, सातवीं दृष्टि के लिए हम काउंट नहीं कर रहे, इतना ध्यान देना है कि यहाँ केतु है, इसका मतलब राहु यहाँ बारहवें भाव में मजबूत होकर बैठा है, तो बहुत अच्छा माना जाता है। सात आठ नौ, नौवीं दृष्टि से केतु मेष राशि में नजर बनाए हुए हैं। मेष राशि में केतु अकेला सामान्यतः बहुत अच्छे परिणाम देता है, लेकिन अगर यहीं पर shani आ जाए, shani क्योंकि नीच का फल देता है, तो फिर आपको हमेशा बैंक को लेकर, आपके एसेट्स को लेकर, प्रॉपर्टी को लेकर, नात रिश्तेदारों को लेकर टेंशन बनी रहेगी। उसका नीच भंग भी नहीं हो रहा है shani का, तो ये खराब माना जाएगा। केतु की दृष्टि shani के उस नेगेटिव इंपैक्ट को और ज्यादा खराब कर देती है। तो ध्यान देना है कब केतु ये अच्छे फल को बिगाड़ देता है। केतु फिर राशि को नहीं देखेगा, फिर तो पूरी तरह उस प्लैनेट को देखेगा, shani को देखेगा। लेकिन अगर अकेला केतु यहाँ दृष्टि डाल रहा है तो बहुत अच्छे परिणाम देगा। ज्यादा आप बॉदर नहीं करते हैं अपने बैंक बैलेंस को लेकर, लेकिन उसके अच्छे परिणाम आपको मिलते रहते हैं।
क्लियर हो गया। मेष राशि का स्वभाव भी आप समझते हैं, मेष राशि बड़ी डोमिनेटिंग राशि होती है। मंगल भी ज्यादा वार्तालाप पसंद नहीं करता है, तो कुटुंब में कोई गैदरिंग होगी तो अगर तो बड़ी अनुशासित सी होगी, कम गैदरिंग पसंद करते हैं लोग, लेकिन कुटुंब वाले साथ देने वाले होंगे, क्योंकि केतु इस राशि के लिए अच्छा आ, माना जाता है। और ऐसे व्यक्तियों को आध्यात्मिक ज्ञान को डिलीवर करने की महारत होती है। कम शब्दों में अपनी बात को पेश करने का इनका गुण बड़ा आ, लोगों को लुभाता है। बड़ी अनुशासित सी वाणी जान पड़ती है, बड़ा डिसिप्लिन वाणी जान पड़ती है कि भाई ये जो कहते हैं वो करते हैं। अगर मंगल मजबूत अवस्था में है, केतु की दृष्टि भी पड़ रही है, तो डेफिनेटली ये लोग प्रॉमिसिंग होंगे, वादा करेंगे उसको अंत तक निभाएंगे। जमीन से फायदा ऐसे लोगों को मिलता है, लोन से फायदा, कहीं ना कहीं कुछ बैंक से कुछ आपने लोन लिया है उससे आपके एसेट्स में बढ़ोतरी होती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।